Hello guys, welcome to M K Mints. तो आज मैं आप लोगों के साथ मेरी क्यूट सी Aquarium का स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ, जिसको हमने एक इनोवेटिव वे में खुद से कस्टमाइज करके बनाया है। तो चलिए देखते हैं कुछ सिनेमेटिक शॉट्स। आपको पता है हमारे घर में बहुत ही ज़्यादा कम स्पेस है, बट मुझे Aquarium रखने का भी बहुत ज़्यादा शौक था, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना coffee table के जगह ही हम Aquarium को रखें। इसीलिए इस Aquarium को बनाने के लिए हम गए shop. तो अभी हम shop में पहुंच चुके हैं, चलिए देखते हैं हमारा Aquarium कैसे बनाना है। ମୁଁ ଚାହୁଁଥିଲି ଏଇଟା ପୁରାଟା ମତେ ମାନେ ପୁରା ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳୁ, ତ ଏଇଟା କାଢ଼ିଦେଲା ମତେ ବିଲକୁଲ ଭଲ ଲାଗୁନି।
ଲାଇଟଟା ଲଗେଇବାକୁ ପଡ଼ିବ ନା, ଲାଇଟ୍ ଗନ୍ଧିଆ ଦିଶିବ।
ଲାଇଟ୍ଟା କେମିତି ବି ଲଗେଇଦେବି, ବଟ୍ ମତେ ଏଇଟା ହିଁ ମେନ୍ ଖୋଲା ଦରକାର ଥିଲା, ମାନେ ଏଇଟାକୁ ହିଁ ବେଶ ଦେଖିବାର ଥିଲା ମତେ।
କରିବା ନା।
ଓକେ,
ଏଇଟା ବଢ଼ିଆ, ମାନେ ଏଇଟା ମତେ ଉପରଟା ବଢ଼ିଆ ଲାଗିଲା, ଖାଲି ଏଇଟା ତାକୁ ଇଏ ଲାଗିଲା, ଆଉ ଏଇଟା ଖାଲି କାଟିଦେବା।
तो एक ये वाला है। तो ये Brahmapur का One way traffic road में है ये दुकान, और यहाँ पे बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप का डिजाइन वो बना के देते हैं आपको, और आप यहाँ से परचेस कर सकते हो। ये देखो, तो चलिए अब हम इस Aquarium का डायमेंशन और मटेरियल जान लेते हैं। तो ये Aquarium eighteen by eighteen by twenty four inch की है एंड इसमें जो ग्लास लगा हुआ है वो एट एम एम की है एंड ये है उसका ऊपर वाला पीस एंड इसमें लगा हुआ है ट्वेल्व एम एम का ग्लास। तो अब हम बात करते हैं इस Aquarium का डिज़ाइन के बारे, जो कि इस Aquarium का सबसे खूबसूरत पार्ट है। तो नॉर्मली जब आप कोई Aquarium देखते हो तो उसमें क्या होता है ना, ऐसे जो पुराने वाले सेलो टेप का स्टिकर आता है वही लगा रहता है, बट उनके दुकान में हम हम ये चीज़ यूनिक देखे कि इसमें जो वुडन का वो स्टिकर लगा है, ऐसा लग रहा है जैसे कि ये पूरा एक ठो coffee table है एंड पूरा और लकड़ी का बना हुआ फ्रेम लग रहा है। एंड इसका ऊपर का पार्ट को उन्होंने बहुत ही अच्छे से डिजाइन किया हुआ है, आप देख सकते हैं।
बट उन्होंने क्या किया था ना, ये जो बॉर्डर है उस बॉर्डर को उन्होंने पूरा फूल भर दिया था और बीच में बहुत छोटा सा स्पेस रखा था जो कि अंदर की डिज़ाइन ऊपर से बिल्कुल भी नहीं दिख रही थी। तो मैंने उनको बोला कि यहाँ से कट करने के लिए, तो उन्होंने कट करके ज़्यादा भी पतला नहीं रखा, ऐसा रखा ताकि अंदर में जो इसका लाइट है वो अच्छे से छुप पाए। तो ये जो ऊपर का कवर है उस कवर को इसके ऊपर रखने के लिए हमने बहुत सारा यूट्यूब वीडियोस में देखा कि उन्होंने सब सक्शन कप यूज़ किए थे, बट हमने जब उनको सक्शन कप का आइडिया दिया तो उन्होंने उसी से भी ज़्यादा बहुत अच्छे तरीके से डिज़ाइन का हमको बना के दिए। ये कार्डबोर्ड को उन्होंने कटिंग किया इस तरीके से, जो कि हमारे Aquarium का हाइट अगर सक्शन कप होता तो वो हमारे Aquarium का हाइट लगभग और भी ऊंचा कर देता, बट इसके वजह से इसका खूबसूरती मेंटेन होके रहा और ज़्यादा हाइट भी नहीं रहा, क्योंकि हमारा सोफ़ा का जो हाइट है वो ज़्यादा नहीं है, तो उसी के साथ ये मैच कर गया। एंड ये आप चाहे तो घर में भी बना सकते हो, बहुत ज़्यादा ईजी है, कुछ सक्शन कप खरीद के ऐसे ये करके लगाने की ज़रूरत नहीं है। सक्शन कप लगाने से ना बार बार उसको निकालने में आपको दिक्कत होगा, खाना देने में मछली को दिक्कत होगा, बट इसको लगाने के बाद सिंपली इजी वे में आप बस निकालो, खाना डालो और बंद कर दो। अब चलते हैं अंदर का इंटीरियर की पार्ट। तो यहाँ पे हमने कुछ एसेसरीज यूज़ किया है, ये पंप है, उसके बाद जो लाइटिंग्स है सबसे मेरी फेवरेट है ये स्ट्रिप वाला लाइट। एक तो इससे लाइट बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर्स का निकलता है एंड ये पूरा Aquarium का शो इतना सुंदर का शाम के टाइम आप देखोगे आप बहुत सुंदर दिखने वाला है और इसमें से बबल्स भी निकलता है।
इसमें एक ब्लोअर भी।
फिर हमने एक Aquaman यहाँ अंदर <laughs> रखा है जो कि एक जीता जागता इंसान दिखता है। साथ ही साथ ऊपर में भी हमने लाइट यूज़ की हुई है, दोनों अलग टाइप का लाइट हमने यूज़ की है, जब जो मूड होता है उसको ऑन कर देते हैं। एंड ये ये दस दस रुपए में मिलता है, बट उन्होंने बहुत ज़्यादा लगा दिया, जो लगाने से आंख में पूरा प्रेशर पड़ रहा है, इसलिए हम सबको कटिंग करके बस वन टू थ्री फोर चार कोने में चार ठो लगा देंगे। तो ये गया उसका दूसरा वाला लाइटिंग्स का पार्ट। अब हम अंदर का अंदर का डिज़ाइन को आप कैसे भी डेकोरेशन कर सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है। मैंने यहाँ पे एक छोटा सा जो ब्रिज बनाया है, इसका भी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगी। और एक चीज़ मैं ऐसा रखी हूँ जो शायद ही कोई रखा होगा कि मैंने इस aquarium के अंदर जंगल बनाया है, बाघ भालू हाथी सब पूरा <laughs> उसके अंदर रखा है मैंने। एंड ये सिर्फ सौ रुपये में हम लेके आए थे, वो भी बुक स्टोर से। अब हम लोग बात करते हैं अपनी मछलियों का। मछली हमने टोटल नौ ठो रखा है, ज़्यादा नहीं रखा है मछली। एंड ये वाला हार्ड पीस मछली नहीं है, बहुत ही कम रेट में आपको मार्केट में मिल जाएगा। बाकी आप अंदर का डिज़ाइन को कैसे भी डेकोरेशन करो ये आप पे डिपेंड करता है। और अगर आपको इस प्रोडक्ट के रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछ सकते हो। और always keep watching M K Mints. Love you, take care, bye bye.